उज्जैन में कश्मकशपूर्ण मुकाबले में बीजेपी की जीत हुई है, काफ़ी आंशिक वोटों से जीत हुई है और इस जीत को लेकर हमारे साथ महापौर प्रत्याशी मुकेश टटवाल जी हैं। टटवाल जी, क्या उम्मीद थी और क्या आंकड़ा सामने आया?
भारतीय जनता पार्टी को हमारे सारे कार्यकर्ताओं को हमको ये निश्चित था कि भारतीय जनता पार्टी को विजयश्री प्राप्त होगी और आज भारतीय जनता पार्टी को हमारे उज्जैन के सभी नागरिकों ने, हमारे मतदाता बंधुओं ने जो आशीर्वाद दिया हमको स्वीकार है।
क्या लगता था आपको कितने वोटों की जीत होगी और ये अंतर कम हुआ है या उम्मीद थी कि इस बार टक्कर कांटे की है?
नहीं, बस मुझे तो ये था कि भारतीय जनता पार्टी की जीत निश्चित होगी और जीत हुई है।
अभी जो कांग्रेस ने आपत्ति ली है, रिकाउंटिंग की बात कर रहे हैं, क्या लगता है आपको कि कुछ फेरबदल आंकड़े हो सकते हैं या पूरा विश्वास है आपको कि जो परिणाम आया है वो ठीक वो ही रहेगा?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी तो हमेशा कानून का पालन करती है और हमारे प्रशासन के सारे लोगों ने व्यवस्थित काम किया है और कांग्रेस को तो कभी किसी चीज़ पर विश्वास रहा ही नहीं है, तो तो इस प्रकार का उनका काम है करने का, तो करेंगे सही हो।
कितने वोटों की आपकी जीत हुई है?
अभी मुझे एग्जैक्ट जानकारी लगी नहीं है अभी।
फिर भी क्या प्रशासन की तरफ से कोई जानकारी मिली हो या कोई?
नहीं, अभी तो नहीं लगी, अभी तो यहीं खड़े हैं। अभी आपने भी देखा कि सब कांग्रेस के लोग चिल्ला चोट कर रहे थे तो हम यहीं पे खड़े हैं अभी।
लेकिन जीत के लिए आपको किसने बोला जीत हो गई आपकी?
जीत के लिए हमारे सारे कार्यकर्ता और हमारे नेतागणों ने बताया, घोषणा हुई है और अनाउंस हुआ है।
प्रशासन की तरफ से अनाउंस हुआ?
हाँ, प्रशासन की तरफ से अनाउंस हुआ है जीत।
उज्जैन के कश्मकशपूर्ण निर्वाचन में बड़ी पेचीदगी सामने आई है। कांग्रेस के प्रत्याशी हमारे साथ हैं महेश परमार जी, क्या कहना आपका? बीजेपी वाले बोल रहे हैं कि हमने जीत दर्ज करा दी है।
बीजेपी वाले बताए आमने सामने बैठ जाए। हमारे इनके जिला निर्वाचन के कलेक्टर के पीठासीन अधिकारी ने हमारे हमको 21 का फॉर्म दिए, उससे हमने जोड़ा 455 वोट से हम चुनाव जीत रहे हैं। तो ये कहाँ से जीते हुए हैं? ये सामने आए ना, जो इन्होंने हमें पीठासीन अधिकारी ने उनके दस्तखत से, इनके पोलिंग एजेंट थे, हमारे पोलिंग एजेंट थे, उनके साइन से, तो उनके हिसाब से चार सौ पचपन वोट से हम जीते हैं। तो ये भाजपा कहाँ जीते हैं? बात करें सामने। अभी कलेक्टर ने हमें आश्वासन दिया है कि अभी अट्ठारह इक्कीस का जो फॉर्म है, हमारे राजेश तिवारी विवेक गुप्ता जी के साथ बैठ के हम मिलान करेंगे, जब तक हम कोई रिजल्ट घोषित नहीं करेंगे, इसलिए हम रुके हुए हैं अभी।
क्या लगता है आपको आरोप लग रहा है कि ईवीएम मशीन को लेकर भी जो नंबरिंग थी उसका भी कहीं उलटफेर हुआ?
ये हमारे चुनाव अभिकर्ता राजेश तिवारी जी, हम कल भी हमने शिकायत की, आठ मशीनों के बारे में आपको ये बताएंगे, इनको पूरी जानकारी है। मैं जनसंपर्क में लगा था, इनको पूरी जानकारी है, बताएंगे आपको कि आठ मशीन ऐसी थी जो रेंडमाइजेशन में हमने वहाँ चेक की, उसमें वो मशीन यहाँ निकली नहीं, ना तो रिजर्व वाली मशीन के नंबर नहीं थे, वो आठ मशीन जहाँ हम जीतने वाले थे वो आठ मशीन कहाँ से आई, ये हमने यहाँ जो उप निर्वाचन अधिकारी अभी प्रसाद को भी दिया, कलेक्टर को भी दिया, लेकिन कोई जवाब देने के लिए तैयार नहीं। अभी भी हमने बोला, कल दो दिन से दो दो बार हमने लिखित हमारी इनको बताया कि ये ऐसी बात गड़बड़ी है, लेकिन कोई बताने के लिए तैयार नहीं। ये स्थिति है इन लोगों की।
तो अभी क्या लगता है आपको, क्या आश्वासन मिला है और क्या आप आगे क्या कदम उठाने जा रहे हैं?
अभी कलेक्टर को बोला है हमने, हमारे प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ जी को भी अवगत कराया है, न्यायालय में जाएंगे, आर पार की लड़ाई लड़ेंगे, मरने मारेंगे। जनता ने हमें वोट दिया है, मैं आत्मदाह कर लूँगा। मैंने बोला कलेक्टर को यहाँ कि मुझे जनता ने वोट दिया है, जनता ने आप पुनः मत कराइए ना, पुनः मतगणना क्यों नहीं करा रहे हैं? अगर आप जीते तो क्यों, क्या दिक्कत है? हमने नियम में हमने लिखित पंद्रह मिनट के अंदर हमने लिख के दिया, तो अब कौन सी बात है? दादागिरी है। दो दो बार यहाँ शिवराज जी आए, उसके बाद भी मैं जीता हूँ, तो ये सत्ता पक्ष के दबाव में कलेक्टर ने और सब जितने भी लोग हैं अधिकारी, इनने ये परिवर्तन किया है, मैं जीता हूँ चुनाव।
कितने वोट आए आपको?
मुझे लगे चार सौ पचपन वोट से मैं चुनाव जीता हूँ, चार सौ पचपन वोट से मैं जीता हूँ, पूरे मेरा टोटलिंग है और इन्हें इन्हीं के पीठासीन अधिकारी के दिया हुआ मेरे पास है अट्ठारह इक्कीस का, उसी के आधार से जीता हूँ मैं। मैंने अलग से नहीं किया, इनके पीठासीन अधिकारी ने मेरे जो मतगणना एजेंट थे उनको ही दिया है, उनको वही जोड़ करके चौपन वार्ड से मैं जीता हूँ।
और आप क्या करने वाले हैं, क्या क्या बोल रहे हैं प्रशासन की तरफ से क्या?
अभी कलेक्टर साहब ने बोला है कि आप अपने दो लोगों को भेज के ये काउंटिंग करा लो, ये काउंटिंग के बाद अगर इसमें कुछ कमी वोट ज़्यादा अंतर होंगे तो मैं पुनः मतगणना कराऊंगा। ये कलेक्टर ने हमें आश्वस्त किया है, कलेक्टर ने बोला है।
उज्जैन में बीजेपी अपना दावा कर रही है, कांग्रेस का दावा भी आपने सुन लिया है। कांग्रेस का कहना है कि कुछ ईवीएम मशीन के जो नंबर नंबर थे वो नहीं मिल पा रहे थे और यह भी दावा किया जा रहा है कि जो रिकाउंटिंग होगी उसमें निश्चित रूप से कांग्रेस की जीत होगी। Vikram Singh Jat, ABP news, Ujjain.